नमस्कार, VKBNews के सुबह के प्राइम टाइम में आपका स्वागत है। अब रुक करते हैं आज के हेडलाइंस पर।
भारत पाकिस्तान के बीच सट्टेबाजी पर Nagpur में 20 से अधिक जगहों पर छापामारी, आठ आरोपी गिरफ्तार। क्रिस्टल समझकर हीरो को कर दिया चूर चूर, ट्रेनों में चोरी करने वाले गिरोह को जीआरपी पुलिस ने धर दबोचा। और बुल्ढाना जिले में एक सेंधमार भालू से गांववासी परेशान, भालू 12 से 15 घरों में कर चुका है सेंधमारी।
और अब खबरें विस्तार से।
आईसीसी 2020 विश्व कप के भारत पाकिस्तान मुकाबले पर सट्टेबाजी में जुटे उपराजधानी के क्रिकेट सट्टेबाजों को पुलिस ने जबरदस्त झटका दिया है। पुलिस ने शहर में करीब 20 स्थानों पर सट्टेबाजों पर छापे मारकर करीब एक दर्जन बुकियों को बंदी बनाया है। पुलिस आयुक्त अमितेश कुमार के निर्देश पर क्राइम ब्रांच ने ये कार्रवाई की है। क्राइम ब्रांच की कमान संभालते ही चिन्मय पंडित द्वारा कार्रवाई किए जाने से बुकियों में हड़कंप मचा हुआ है। रविवार को आयोजित मुकाबले को लेकर देश भर के क्रिकेट प्रेमियों में रोमांच छाया हुआ था। दो साल बाद भारत पाकिस्तान के बीच मुकाबला हो रहा था। इसका लाभ उठाकर शहर के बुकी भी मालामाल होना चाहते थे। चिन्मय पंडित ने आज सुबह ही क्राइम ब्रांच की कमान संभाली। पुलिस आयुक्त ने उन्हें बुकियों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए। पंडित ने अलग अलग दल बनाकर शहर में बीस स्थानों पर छापे मारे। इस कार्रवाई की भनक लगते ही सट्टेबाज भूमिगत होने लगे। पुलिस ने उनके कार्यालय तथा घर की तलाशी ली। इस दौरान फिरोज शेख, पीयूष अग्रवाल, अशोक गुप्ता, राहुल अग्रवाल, प्रवीण अग्रवाल, चिंटू चौरसिया, सोनू चाहंदे पुलिस के हाथ लग गए। क्रिकेट सट्टेबाजी के मामले दर्ज होने से उन्हें बंदी बनाकर क्राइम ब्रांच के अलग अलग यूनिट में ले जाया गया। क्राइम ब्रांच ने 20 से अधिक स्थानों पर दबिश दी, लेकिन उसे कोई भी परंपरागत बड़ा सट्टेबाज नहीं मिला। उनकी कार्रवाई से पहले ही बाहर पलायन किए जाने का पता चला। राहुल अग्रवाल को एक माह पहले ही क्राइम ब्रांच ने गणेशपेठ स्थित घर में सट्टेबाजी करते हुए पकड़ा था। पीयूष अग्रवाल को एक साल पहले लकड़गंज में पकड़ा गया था। पूर्व Nagpur में कई व्यापारी परिवार के युवक क्रिकेट सट्टेबाजी में लिप्त हैं। रिकॉर्ड में नाम नहीं होने और पुलिस की ढिलाई से उनकी ताकत बढ़ती जा रही है। इस कार्रवाई का व्यापक असर होने की उम्मीद है। बंदी बनाए गए सट्टेबाजों से देर रात तक पूछताछ चलने की जानकारी सूत्रों द्वारा प्राप्त हुई है।
Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने असम तक पीछा करते हुए तीन चोरों को धर दबोचा है। दुर्ग से Nagpur की ओर आ रही ट्रेन में तीन चोरों ने करीब चौदह लाख से अधिक सोने, चांदी और हीरो के गहने चुराए, जिसमें नौ लाख के सिर्फ हीरे ही थे, लेकिन गहनों में से सोना निकालने के चक्कर में चोरों ने सभी हीरो का क्रिस्टल तोड़ दिया। हालांकि मामले की जांच करते हुए Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने असम तक आरोपियों का पीछा कर तीनों आरोपियों को धर दबोचा। Nagpur लोहमार्ग पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक पकड़े गए आरोपियों के नाम नयनमुखी मेधी, दीपज्योति मेधी और संजू रामनारायण राय बताए जा रहे हैं। नयनमुखी और दीपज्योति दोनों सगे भाई हैं। तीनों डाबका नौगांव असम निवासी बताए जा रहे हैं। आरोपियों के पास से ग्यारह लाख के करीब का माल बरामद किया गया है। आरोपियों ने दस अगस्त को गीतांजलि एक्सप्रेस की एसीबी दो कोच में दो महिला यात्रियों का सामान चुरा लिया था, जिसमें लाखों के गहने थे। तीनों आरोपी भी इसी कोच में रिजर्वेशन टिकट पर दुर्ग से गोंदिया का सफर कर रहे थे। मामला दर्ज होते ही जीआरपी के एसपी एम राजकुमार ने क्राइम ब्रांच को काम पर लगा दिया और जांच शुरू हुई। ऐसे में महिला यात्रियों द्वारा दिए गए बयान और आरोपियों की पहचान आधार पर दुर्ग, रायपुर और गोंदिया स्टेशनों की सीसीटीवी रिकॉर्डिंग से तीन संदिग्धों का पता चला, जबकि गोंदिया तक टिकट बनाकर आरोपियों ने पटरी पार करने का पता चला। आरोपियों की पहचान पुख्ता हो गई, क्योंकि एसी क्लास में सफर करने वाला यात्री पटरी पार करके कैसे जाना चाहेगा। आरोपी गोंदिया से Nagpur बस से आए और एक लॉज में रुके। यहां से अन्य जगह भी तीनों के जाने की जानकारी है, जहां गुवाहाटी फ्लाइट से जाने के कारण उन्होंने हीरो को क्रिस्टल समझकर टुकड़े टुकड़े कर दिए, जिन्हें Nagpur लोहमार्ग पुलिस ने आखिरकार असम में धर दबोचा। बुल्ढाना जिले के पिंपरखेड़ा गांव में एक अजीबोगरीब मामला सामने आया है, जहां एक भालू लोगों के घर में सेंधमारी कर उनके घर का राशन पानी चुराकर खाने से गांव के लोगों में दहशत का माहौल बना हुआ है। बुल्ढाना जिले के पिंपरखेड़ा गांव की घटना बताई जा रही है, जहां भालू लोगों के घर में सेंधमारी कर उनका राशन पानी खा रहा है। अब तक भालू ने बारह से पंद्रह घरों को अपना निशाना बनाया है, जबकि गांववासी इस भालू की करतूत से पूरी तरह से डरे हुए हैं। गांव जंगल से लगे होने के कारण भालू आसानी से गांव में प्रवेश कर लोगों के घरों को निशाना बना रहा है, जबकि वन विभाग को इसकी सूचना देने के बाद भी वन विभाग के अधिकारी इस ओर ध्यान नहीं दे रहे हैं, ऐसी शिकायत गांववासी द्वारा की गई है।
आता इथं गावकऱ्याची मागणी अशी झाली आहे की आमच्या गावाचं पुनर्वसन करा किंवा आमच्या गावाला वॉल कंपाऊंड करून द्यावा. आता मी तरी शासनाला विनंती करतो की डी पी डी सारख्या भरपूर काही योजना आहे, गावाला काही मोठं जास्त पैसा लागणार नाही. वीस पंचवीस लाख रुपयाचा विषय, वीस पंचवीस लाखासाठी जर कधी तिथं असंख्य जीव वाचत असतील तर यासाठी शासनाला हे काही मोठं नाही आहे. शासनाला आम्ही उद्या डी सी एफ ऑफिसला त्याचं निवेदन देणार आहे, तरी त्यांनी आमच्या या निवेदनाला ग्राह्य पकडून त्वरित ताबडतोब आमच्या मागण्या पुरा करावा. आणि राहिला विषय, अ, वन्यजीव फार प्रादेशिक सामाजिक वनीकरण दोन चार डिपार्टमेंट आहे, यांना सांगितलं ते म्हणतात त्यांना सांगा, त्यांना सांगितलं यांना म्हणा. आणि या गावात एक काहीतरी फॉरेस्ट डिपार्टमेंटने चॉकलेट दिलेलं आहे. चॉकलेट असं दिलेलं आहे, इथं समिती स्थापन केली, समितीत एकदा पैसे आणून टाकले, डॉक्टर श्यामाप्रसाद सारखी नावाची समिती स्थापन केली, सत्तर टक्के जंगलावर खर्च केले, तीस टक्के गावावर खर्च केले, गावावरही काही खर्च केले नाही, त्यातही अधिकाऱ्यांची लूटमार आणि असे खोटे नाटे समित्या हे ते स्थापन करून या समितीत आज चार वर्ष झाले, तीन वर्ष झाले, कुठलाही एक रुपयासुद्धा गावच्या विकासासाठी नाही. आणि इथलचे लोक हे इथं अगोदर या अगोदर आपले अं, पाळीव प्राणी पाळायचे, जंगलात चारायचे, जंगलातून लाकड फाटा आणायचा, आपला पोट उदरनिर्वाह करायचा, तेही सुद्धा या लोकांनी बंद केलं आहे. आता या लोकांनी पोट भरायचं कसं भरायचं, यासाठी प्रशासनाने ताबडतोब त्वरित काहीतरी करावे, अन्यथा इथं हे लोक अमर उपोषण किंवा इथलची मंडळी.
आमचे माणसं जातात कामाले, बाहेर गावाले, आम्ही लहान लहान लेकरं घेऊन घरामध्ये राहतो. अस्वल आम्हाला फाट, लेकराला फाटत, हे बर्फा कोण भरून देईल? तुमचा बाप भरून देईल का? काय आमचा बाप भरून देईल? त्या फॉरेस्टवाला आलं पाहिजे इथं, इथं आमच्या गावाले. हा, नाही आले. फोन केला आम्ही किती वाजता, दोन वाजता, तीन वाजता केलं, चार वाजता केलं, पण आलंच नाही ते. मग काय म्हणणं आहे तुमचं? हे आमचं गाव दुसऱ्याकडे जागा द्या, नाही तर बांधून द्या, आम्ही सोडणार नाही बाया. माणसं कोणी हात नाव नाही लावणार, आम्ही बाया तुमचं चेमडं काढून पाठवू. अ, फॉरेस्टवाल्याचं, फॉरेस्टवाल्याचं चेमडं काढू. कोणतं डी सी येऊ दे ना, आमदार येऊ दे, खासदार येऊ दे, पण सोडणारच नाही बाया. घर नाही तर हातोडा आहे आमच्या हातीमध्ये.
Nagpur के कोराडी पुलिस स्टेशन के तहत आने वाले Koradi thermal power station KTPS के अभियंता के खिलाफ कोराडी पुलिस ने दुष्कर्म का मामला दर्ज किया है। एक तलाकशुदा महिला ने इंजीनियर पर रेप का आरोप लगाया है। पुलिस ने इकतालीस वर्षीय पीड़िता की शिकायत पर ज्ञानेश्वर अंभोरे उर्फ आंबोरे के खिलाफ मामला दर्ज कर कार्रवाई शुरू की है। कोराडी पुलिस स्टेशन से मिली जानकारी के तहत Gyaneshwar Koradi thermal power station KTPS में अभियंता है। वर्ष 2009 में पीड़ित महिला की पहचान ज्ञानेश्वर से हुई। दोनों के बीच अच्छी दोस्ती हो गई। इसी बीच महिला का विवाह हो गया, जबकि शादी के बाद महिला के घर में कलह होने लगी। इसी कारण चार वर्ष बाद पति ने पीड़िता को तलाक दे दिया। इसके बाद 2018 में दोबारा ज्ञानेश्वर का पीड़िता से मिलना जुलना शुरू हो गया। इस बीच महिला का आरोप है कि ज्ञानेश्वर ने उसे शादी का भरोसा दिलाया, समय समय पर उसके साथ दुष्कर्म किया, अश्लील फोटो और वीडियो भी बनाए, जिसके बाद पीड़िता ने ज्ञानेश्वर पर विवाह के लिए दबाव डाला तो टालम टोल करने लगा। यही नहीं, पीड़िता ने पुलिस से शिकायत करने की चेतावनी दी तो अश्लील फोटो और वीडियो वायरल करने की धमकी भी देने की जानकारी महिला द्वारा दी गई है और संबंध रखने के लिए दबाव डालता रहा है। आखिर पीड़िता ने कोराडी पुलिस से शिकायत की। पुलिस ने मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है।
Nagpur महानगर पालिका के पार्षद व जल प्रदाय समिति के सभापति संदीप गवई के घर पर अज्ञात आरोपियों ने सेंध लगाकर करीब 50 लाख रुपए के जेवरात पर हाथ साफ करने का मामला सामने आया है। बताया जाता है कि चोर तिजोरी सहित जेवरात ले भागे, जिससे पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया है। गिट्टी खदान पुलिस से मिली जानकारी के मुताबिक सेमिनरी हिल्स की मालाबार कॉलोनी में गवई का बंगला है। संदीप गवई का परिवार प्रॉपर्टी और गारमेंट का व्यवसाय करता है। पिछले कुछ दिनों से उनके घर में स्विमिंग पूल का निर्माण कार्य चल रहा है। इसी वजह से मजदूरों का आना जाना लगा था। घर की देखभाल करने के लिए कुछ नौकर भी रखे थे। सत्रह अक्टूबर को गवई अपने परिवार के साथ खरीदारी करने के लिए मुंबई गए थे। मजदूर और नौकर घर पर थे। रात में रखवाली के लिए उनकी साली भी घर पर सोने आती थी। शनिवार को गवई Nagpur लौटे। रविवार को उन्होंने लकड़े की अलमारी खोली। उसके भीतर ही दीवार में तिजोरी लगाई गई थी। तिजोरी गायब देख गवई हक्के बक्के रह गए। उन्होंने घर में मौजूद लोगों से पूछताछ की, लेकिन किसी को भी कुछ जानकारी नहीं थी। तुरंत गवई ने पुलिस को जानकारी दी। गिट्टी खदान पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने अज्ञात आरोपियों के खिलाफ मामला दर्ज कर जांच आरंभ की है। इस संबंध में गवई ने बताया कि एक कमरे में अलमारी के भीतर ही गोदरेज के सेफ लगाई गई थी। ये तिजोरी ही करीब नब्बे किलो की थी। पूरे परिवार के गहने इसी तिजोरी में रखे जाते थे। परिवार के सभी सदस्य मुंबई गए थे, लेकिन नौकरानी, ड्राइवर और स्विमिंग पूल के काम के लिए आने वाले मजदूरों का ही आना जाना था। उनकी साली रात में घर में सोने आती थी, इसलिए संदेह है कि दिन के समय ही चोरी को अंजाम दिया गया था। पुलिस के साथ गवई का भी मानना है कि किसी करीबी व्यक्ति ने ही वारदात को अंजाम दिया है, जबकि इस पूरे मामले में पुलिस विभाग में हड़कंप मच गया है। वहीं पुलिस ने आरोपियों की तलाश शुरू कर दी है।
वक्त हो चला है एक ब्रेक का, मिलते हैं एक छोटे से ब्रेक के बाद।
बाय। सब जानना चाहते हैं मेरा फेवरेट कलर, मेरा फेवरेट डेस्टिनेशन, मेरी फेवरेट डिश। पर कोई ये नहीं पूछता कि फेवरेट डिश मैं बनाती कैसे हूँ। अरे यार, जिसे टेस्टी खाना पसंद है वो अच्छे टेस्ट तक पहुंच ही जाता है। सुरुचि मसाले, खाने में हो रुचि तो घर लाइए सुरुचि।
अपने सपनों की उड़ान भरने की इच्छा तो हर किसी की होती है,
पर पंख भी तो मजबूत होने चाहिए, जो देता है Flywheel Aviation Academy.
जो देता है Flywheel Aviation Academy.
Flywheel Aviation Academy एक ऐसा इंस्टीट्यूट है जहां पर एयरलाइंस एंड एयरपोर्ट हॉस्पिटैलिटी और टूरिज्म मैनेजमेंट, साथ ही यहां campus interview, guidance by industry expert, practical training at airport, expert faculty, personal grooming जैसे कई सारे बेनिफिट्स आप पा सकते हैं। Flywheel Aviation Academy, one degree, three job opportunities. Flywheel Aviation Academy gives you a degree और diploma with a job. Flywheel Aviation Academy, 365 Gandhinagar, LAD College Square, beside Karnataka Bank, Nagpur.
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है।
अमरावती जिला मध्यवर्ती बैंक के चुनाव हाल ही में संपन्न हुए, जिसमें महाविकास आघाड़ी सरकार के दो मंत्री एक दूसरे के विरोध में थे, जिसमें कांग्रेस को समाप्त करने की घोषणाबाजी भी की गई। ये जानकारी राज्य के राजस्व मंत्री बाला साहेब थोरात ने कही है। अमरावती के विश्राम गृह में जिला बैंक के नवनिर्वाचित संचालकों के सत्कार समारोह के दौरान मंत्री बाला साहेब थोरात रोष व्यक्त करते नजर आए। एनसीपी, शिवसेना और राज्य मंत्री बच्चू कड़ू पर थोरात ने कहा कि चुनाव के दौरान कांग्रेस को समाप्त करने की कोशिश की गई, लेकिन चुनाव में कांग्रेस को कामयाबी हासिल हुई।
ही निवडणूक काही सोपी तुम्हाला नव्हती, ही वस्तुस्थिती आहे. अनेक ज्या शक्ती आहेत त्या पूर्णपणे कामाला लागलेल्या आहेत. कशा पद्धतीनं काँग्रेसचं निव्वळ हा हल्ला यशोमतीताई किंवा बबलू भाऊ किंवा विनोद भाऊ यांच्यावर नव्हता, तर काँग्रेसवर होता. अमरावती जिल्ह्यामध्ये काँग्रेस खूप ताकदवान आहे, तिथे धडाडीचे कार्यकर्ते आहेत आणि या सगळ्या काँग्रेसला संपवायचं असेल तर पहिले या कार्यकर्त्यांना संपवलं पाहिजे, हा उद्देश ठेवून या बँकेमध्ये निवडणूक लढवली गेली आणि काँग्रेसच्या विरोधामध्ये सगळे एक झालेले आपल्या सगळ्यांना दिसतात. काही झालं तर ही निवडणूक जिंकायची म्हणून काय कोणते प्रयोग झाले नाही असं जर तपासायला गेलं तर माझ्या मते ही निवडणूक तुम्हाला वाटलं असेल महिना पंधरा दिवस चालली, सहा महिने चाललेली होती. बँकेची निवडणूक सहा महिने चालली होती, कारण आम्हाला मुंबईपर्यंत आवाज येत होता. कोण कोणत्या प्रकारचे प्रयोग झाले, कशा पद्धतीने झाले, किती प्रयोग झाले, किती अडचणी निर्माण करण्याचा प्रयत्न झाला, हे जर पाहिलं तर किती मोठी लढाई तुम्ही जिंकली हे वेगळं सांगण्याची आवश्यकता नाही.
कृषि उत्पन्न बाजार समिति के लिए हुए चुनाव में सुनील केदार के सहकार पैनल ने एक तरफा जीत हासिल कर बीजेपी को करारा झटका दिया। चुनाव में पहली बार बीजेपी समर्थित शेतकरी परिवर्तन पैनल को उतारा गया था, लेकिन उसे कोई सफलता नहीं मिली। सभी अठारह पदों पर सहकार पैनल के उम्मीदवार भारी मतों से जीत कर आए। सबसे ज्यादा दिलचस्प व्यापारी आड़तीय श्रेणी चुनाव रहा, जिसमें भी केदार गुट के ही प्रकाश वाधवानी और अतुल सेनाड़ को सफलता मिली। सेनाड़ को सर्वाधिक आठ सौ तिहत्तर वोट मिले, जबकि वाधवानी को सात सौ नवासी वोट हासिल हुए। एपीएमसी चुनाव को लेकर कलमना स्थित मतगणना स्थल पर सुबह से ही भारी भीड़ उमड़ चुकी थी। पहला नतीजा सुबह करीब 11 बजे हमाल वर्ग का आया। इसके बाद व्यापारी आड़तीय वर्ग का रिजल्ट आया। अधिकांश लोगों की नजरें इसी वर्ग में लगी हुई थी। नतीजे आते ही आतिशबाजी और गुलाल का दौर चल पड़ा। चुनाव के दौरान भाजपा के विधायक और पार्षद मैदान में उतरे हुए थे, लेकिन इन्हें सफलता नहीं मिली। वहीं रविवार को मतगणना के दिन एक भी नेता नजर नहीं आया। केदार गुट को पहले से ही जीत का अनुमान था, जिसके कारण उनके समर्थक सुबह से ही स्थल में पहुंचे हुए थे।
जैसे जैसे रिजल्ट आते जा रहा था, उत्साह बढ़ते जा रहा था। ढोल बाजे के साथ लोगों ने जबरदस्त विजयी जुलूस निकाला और पूरे परिसर में भ्रमण किया। वहीं विपक्ष के लोग पूरी तरह से नदारद रहे। सुनील केदार ने विजय के बाद कहा कि सभासद एपीएमसी के विकास के लिए काम करेंगे। विजय सहकार क्षेत्र का विजय है। सहकार विरोधियों को वोटरों ने सबक सिखाया है। किसानों को न्याय दिलाने का पूरा पूरा प्रयास होगा। केंद्र के किसान विरोधी नीति के खिलाफ भी लोगों ने अपना गुस्सा प्रकट किया है। नाबालिग लड़की से छेड़छाड़ करने वाले आरोपी को विशेष सत्र न्यायालय ने तीन वर्ष कारावास और सात हजार रुपये जुर्माने की सजा सुनाई है। इसके साथ ही जुर्माने की रकम में से पांच हजार रुपये पीड़ित लड़की को भरपाई के रूप में भुगतान करने के निर्देश दिए हैं। ये वारदात मौदा तहसील में हुई थी। इस मामले में न्यायाधीश एस आर त्रिवेदी ने फैसला सुनाया है। आरोपी आजन गांव निवासी अतुल तुलसीराम ढोमने है। वारदात के दिन पीड़ित लड़की सत्रह वर्ष की थी। वह 27 जुलाई 2020 को घर जाने के लिए मौदा बस स्थानक के पास खड़ी थी। इस दौरान आरोपी ने उसे घर छोड़ने की बात कहकर अपने वाहन में बिठा लिया और उसके साथ छेड़छाड़ शुरू कर दी। नाबालिग ने घर पहुंचने के बाद घटना की जानकारी अपने मां को दी। इसके बाद पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई गई थी, जिसके तहत आरोपी को तीन साल की सजा का ऐलान जिला सत्र न्यायालय ने किया है। Nagpur जिले में नए संक्रमित मिलने की तुलना में स्वस्थ होने का प्रमाण कम हो गया है। इसी वजह से सक्रिय मरीजों की संख्या बढ़कर 40 पर जा पहुंची। पिछले दिनों सक्रिय मरीज 30 के नीचे जा पहुंचे थे। त्योहारी सीजन के बीच सक्रिय मरीजों की संख्या कम नहीं होने से चिंता बढ़ने लगी है। पिछले 24 घंटे में जिले में पांच नए संक्रमित मिले। इनमें शहर के चार और ग्रामीण का एक है, जबकि मौत के आंकड़े पिछले अक्टूबर महीने से स्थिर बने हुए हैं। आज एक संक्रमित स्वस्थ हुआ। अब तक चार लाख तिरासी हजार दो सौ बासठ संक्रमित स्वस्थ हो चुके हैं। अब तक कुल चार लाख तिरानवे हजार चार सौ बाईस संक्रमित मिले। मृतकों की संख्या दस हजार एक सौ बीस पर स्थिर बनी हुई है। चालीस सक्रिय मरीजों में चौंतीस शहर के, पांच ग्रामीण के और एक जिले के बाहर का है। आज दो हजार नौ सौ अट्ठावन नमूने जांच किए गए। इसमें शहर के दो हजार चार सौ निन्यानवे और ग्रामीण में चार सौ उनसठ नमूनों का समावेश है।
तो सुबह के प्राइम टाइम News में अभी इतना ही। आपसे फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKBNews. नमस्कार।